हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Pankaj Panjwani एंड यहाँ पे मैं आपको एक प्रॉब्लम का ट्रबल शूट बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास एक Python Django का जो प्रोजेक्ट था वो मेरे एक कस्टमर ने परचेज़ किया था। तो उस प्रोजेक्ट को रन करते समय एक इधर उसको फाउंड हुई, तो वो था DLL load failed। ठीक है, जो भी रिक्वायर्ड लाइब्रेरीज थी उस वो सब हमने इंस्टॉल कर दी एंड उसके बाद उसके सिस्टम में ये प्रॉब्लम आ रही थी DLL load failed। ठीक है, जो भी नेसेसरी रिक्वायरमेंट फाइल्स थी sklearn, numpy, pandas सब हमने इंस्टॉल कर दिया था, फिर भी ये प्रॉब्लम आ रहा था। CMD पे भी रन किया तब भी आ रहा था, PyCharm पे भी रन किया तो same problem DLL load failed वाला आ रहा था। एंड इसके ऊपर जो लिखा हुआ था sklearn tree, ठीक है, तो मतलब ये प्रॉब्लम एसोसिएटेड थी किसके साथ, sklearn के साथ। तो sklearn में ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका था, फिर भी ये प्रॉब्लम आ रही थी। मेरे सिस्टम में ये सक्सेसफुली वर्क कर रहा था। वही स्टेप्स हमने दूसरे सिस्टम में, कस्टमर के सिस्टम में फॉलो की। तो तो फिर इस प्रॉब्लम को हमने कैसे रिजॉल्व किया वो स्टेप्स मैं आपको बताऊंगा। हो सकता है ये आपके लिए भी, अगर आप इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं तो कैसे आप इसको रिजॉल्व कर सकते हैं, मे बी ये स्टेप्स आपके लिए वर्क करें। तो सबसे पहले तो हमने यहाँ पे एक बार चेक कर लिया, फिर से इंस्टॉल करके देखा तो हमें मैसेज आया कि ये जो है ऑलरेडी इंस्टॉल है। पिप इंस्टॉल साइकिट लर्न में कर चुका था। ठीक है, sklearn की जगह आप साइकिट लर्न आप यूज़ करते हैं। ठीक है, तो sklearn library के लिए हम साइकिट लर्न लिख के इंस्टॉल करते हैं। ओके, तो ये इंस्टॉल मैंने किया, ये ऑलरेडी इंस्टॉल्ड था। तो फिर हमने ट्राई किया कि थोड़ा सा ओल्डर वर्जन इंस्टॉल किया जाए। ठीक है, तो हमने जो ओल्डर वर्जन इंस्टॉल किया उसका वर्जन का नंबर मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, pip install scikit learn and यहाँ पे मैंने वर्जन का नाम बता दिया। ठीक है, तो उसके बाद हमारा जो मैसेज था ये DLL वाला वो हट चुका था। ठीक है, मतलब ये वाली प्रॉब्लम हट चुकी थी। उसके बाद मुझे एक प्रॉब्लम शो कर रहा था जिसमें लिखा हुआ था Microsoft Visual C plus plus redistribution, ऐसा करके कुछ मैसेज आया था। तो then after हम इस वेबसाइट पे गए। ठीक है, इस वेबसाइट को मैं ओपन कर देता हूँ यहाँ पे। ठीक है, तो ये वेबसाइट को मैंने यहाँ पे ओपन कर दिया एंड उसके बाद जो मैंने डाउनलोड किया था तो वो ये सिक्सटी फोर बिट के लिए मैंने यहाँ पे ये वाला डॉट ई एक्स सी डाउनलोड कर लिया एंड उसको मैंने इंस्टॉल किया और ये जो है काफ़ी जल्दी इंस्टॉल हो गया। एंड then after फिर मैंने प्रोग्राम को रन किया तो मेरा प्रोग्राम जो था सक्सेसफुली रन हो चुका था। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है ये जो प्रॉब्लम अगर आती है D L L load failed while importing tree ऐसा लिख के आता है, the specific module could not be found. तो फिर आप चेक कर लीजिए, सबसे पहले साइकिट लर्न को इंस्टॉल कीजिए, pip install scikit learn, and अगर उसके बाद भी वर्क नहीं हो रहा तो आप जो है इसको भी इंस्टॉल कर लीजिए, visual Microsoft Visual C plus plus मैंने बताया इस वेबसाइट पे जाके, जो भी आपका सिस्टम है thirty two bit sixty four bit उसके अकॉर्डिंग आपको ये इंस्टॉल करना है। एंड अगर आप एनाकोंडा यूज़ कर रहे हो तो आप ये वाली कमांड के थ्रू साइकिट लर्न को री इंस्टॉल करो। एंड उससे भी नहीं हो रहा तो आप क्या करो, थोड़ा सा ओल्डर वर्जन इंस्टॉल करो, ठीक है। तो मैंने जो स्टेप्स फॉलो की, साइकिट लर्न मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया था, एनाकोंडा का तो हमने नहीं, ये वाली कमांड मैंने नहीं रन किया, मैंने ओल्डर वर्जन को इंस्टॉल किया। देन आफ्टर मैं इस लिंक पे जाके मैंने डॉट ई एक्स ई को डाउनलोड किया, इंस्टॉल किया, देन अगेन रन किया, तो हमारा जो प्रोग्राम था वो रन हो चुका था। तो अभी मैं इसका प्रैक्टिकल तो नहीं दिखा पाऊँगा क्योंकि I I already resolve this. Okay, so you follow this steps if you face this problem and maybe it will helpful for you. Okay, thanks for watching.